नमस्ते दोस्तों मेरे चलें लार्णिंग माउत अग्यान इन हिंदी पर आप सभी का स्वागत है तो आज का गाना एक बहुती पॉपुलर एंड रिक्वेस्टेट गाना है आप सभी ने मुझे रिक्वेस्ट किया था कि इस गाने का नोरेशन देने के लिए मेरा नम जोकान म भी से मुकेश जी का गावा हुआ गाना जाने का गया वो दिन इस गाने का नोरेशन में आज आपको दे रही हूँ एंड इस सॉंग इस बेस्ट न रागार शिवर रंजनी इस गाना को पहले में बजा कर फिर आपको नोरेशन दे देती हूँ अगर आप चाहे तो इस गाना को आप मिडल और अपर अप्टेब में बजा सकते हैं लेकिन मेरे पास स्टेन होल का माउथ अरगेन है इसलिए मैं इसको लोर और मिडल अप्टेब में बजा रही हूँ मायथ अप्टेब में बजाए बजा के डास सकते हैं अप्टेब में बचल ईका प्ना को आपको ौइँ कर दो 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 नोटेशन देने से पहले आपको मैं कुछ बत बता देती हूँ इस गाने का जो ओरिजिनल स्केल है वो है D-minor स्केल मैं और आप सब इसको D-minor स्केल में ही वजा रहे हैं लेकिन इसका जो नोटेशन है वो है according to C-scale मतलग मैं आपको इस गाने का नोटेशन D-minor स्केल से C-scale में कौनभर्ट करके दे रही हूँ और इस गाने में शार्प मा का यूज है इस गाने में दो म्यूजिक पार्ट है तो इस गाने में ए पार्ट को शुरू करने से पहले एक लाइन है तो उसका जोग थोरा सा अलग है तो हम पहले उसको दिख लेते हैं अब ए पार्ट तो ए पार्ट के शुरू में आप देख सकते हैं एक थार्ट ब्राकेट है इसका मदलब है ए पार्ट दो बार रिपीट होगा तो ए पार्ट है नियरे गामा थानिडा अलब खार्ट लेत्र ़िड़ा कंदा स्वेघ द आप पार्ट है तो वित ऑन्वे दोगा है था ए। A part और B part के बीच में जो music part है वो मैं middle octave में बजाई थी और आपको जुन मैं narration दे रही हूँ वो भी middle octave का ही दे रही हूँ तो first music part है दे पाट का narration है धाधा नी नी धाधा रे नी रे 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 गागा गागा रे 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 अब मैं आपको सेकेंड म्यूजिक पार्ट का नोडशन दे रही हूँ तो सेकेंड म्यूजिक पार्ट को मैं लोड़ अक्टेब में बजाएं थी सेकेंड म्यूजिक पार्ट का नोडशन है रेगा मापा मागापा मापा धा निधा माधा पा धा मागारे मागारे निरे धा मागारे निधा धा धा निधा धा निधा धारे निरे रे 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 गा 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 रे रे गा मा गा मा धा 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 मा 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 गा गा मा रे निरे रे निधा धा धा मा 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 गा रे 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 गामा गामा गारे नी धा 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 नी धा नी धा मा गामा गारे धा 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 तो इस गाने का जो ओडर है वो कुछ ऐसा है पहले A part होगा A part के बाद music 1 मतलब first music part होगा उसके बाद B part होगा बी पार्ट के बाद fit से A part repeat होगा और उसके बाद music मतलब second music होगा उसके बाद B part fit से एंड उसके बाद A part repeat होगा गाना खतम होगा अगर आप इस गाने को middle upper octave में बजाएंगे तो इस notation में जो जो notes lower octave में है वो middle octave में shift हो जाएगा और जो जो notes middle octave में है वो notes upper octave में shift हो जाएगा तो दोस्तो आगर आपको मेरे यह वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को subscribe किये बेना मत जाएगा मुझे एक like कर दिजिएगा और मेरे इस वीडियो को share कर दिजिएगा और यह वीडियो आपको कैसा लगा वो मुझे comment करके जरूर बताएगा तो दोस्तो आज के लिए बस इतन ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइबान